जै मातादी दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर आज मैं आपको इस वीडियो में कार्तिक मास के महात्मे का तीसरा अध्याय सुनाऊंगी श्रेक्रिष्ण भगवान के चर्णों में शीष चुकाओ श्रधा भाव से पूजोहरी मन वान्चित फलपाओ तो आईए करते हैं तीसरा अध्याय प्रारब सत्य भामा ने कहा हे प्रभो आप तो सभी काल में व्यापक हैं और सभी काल आपके आगे एक समान है फिर यह कार्तिक मास ही सभी मासों में स्रेष्ट क्यों हैं आप सब तिथियों में एकादशी और सभी मासों में कार्तिक मास को ही अपना प्रिये क्यों कहते हैं इसका कारण बताईए भगवान श्री कृष्ट ने कहा हे भामीनी तुमने बहुत अच्छा प्रश्ण किया है मैं तुम्हें इसका उत्तर देता हूँ ध्यान पूर्वक सुनो इसी प्रकार एक बार महराज बेन के पुत्र राजा पृथु ने प्रश्ण के उत्तर में देवर्शी नारत से प्रश्ण किया था और जिसका उत्तर देते हुए नारत जी ने उसे कार्टिक मास की महिमा बताते हुए कहा हे राजन एक समय शंक नाम का एक राक्षस बहुत बलवान एवं अत्याचारी हो गया उसके अत्यचारों से तीनों लोकों में त्राही त्राही मच गई उस शंखासुर ने स्वर्ग में निवास करने वाले देवताओं पर विजय प्राप्त कर इंद्र आदी देवताओं इवं लोकपालों के अधिकारों को छीन दिया उससे भैभीत होकर समस्त देवताओं ने परिवार के सदस्यों के साथ सुमेरु परवत की गुफाओं में बहुत दिनों तक छिपे रहे ततपश्चात विन निश्चित होकर सुमेरु परवत की गुफाओं में ही रहने लगे उधर जब शंखासुर को इस बात का पता चला कि देफता आनंद पूर्वक सुमेरु परवत के गुफाओं में निवास कर रहे है तो उसने सोचा कि ऐसी कोई दिव्य शक्ती अवश्य है जिसके प्रभाव से अधिकार हीन यह देफता अभी भी बलवान है सोचते सोचते वह इस निर्ने पर पहुचा कि वेद मंत्रों के बल के कारण ही देफता बलवान हो रहे हैं यदि इनसे वेद छीन लिये जाए तो वे बलहीन हो जाएंगे ऐसा विचार कर शंखासुर ब्रहमाजे के सत्य लोग से शीक्र ही वेदों को हर लाया उसके द्वारा ले जाए जाते हुए भैसे उसके चंगुल से निकल भागे और जल में समा गए शंखासुर ने वेद मंत्रों तथा बीज मंत्रों को ढूंडते हुए सागर में प्रवेश किया परन्तु न तो उसको वेद मंत्र मिले और ना ही बीज मंत्र जब शंखासुर सागर से निराश होकर वापस लोटा तो उस समय ब्रह्मा जी पूजा की सामगरी लेकर सभी देवताओ के साथ भगवान विश्णु की शरन में पहुँचे और भगवान को गहरी निद्रा से जगाने के लिए गाने बजाने लगे और धूप गंद आदी से बारंबार उनका पूजन करने लगे धूप दीब नेवेद आदी अर्पित किये जाने पर भगवान की निद्रा तूटी और वह देवताओ सहित भ्रह्मा जी को अपना पूजन करते हुए देखकर बहुत प्रसन हुए तथा कहने लगे मैं आप लोगों के इस कीतन एवं मंगला चारण से बहुत प्रसन हूँ आप अपना अभिष्ट वर्दान मांगिए मैं अवश्य प्रदान करूँगा जो मनुश्य अश्विन शुकल की एकादशी से देवो थान एकादशी तक ब्रह्मा मूरत में उठकर मेरी पूजा करेंगे उन्हें तुम्हारी ही भाती मेरे प्रसन होने के कारण सुख की प्राप्ती होगी आप लोग जो पाध्य, अर्ध्य, आच्पन और जल आदी सामगरी मेरे लिए लाए हैं वे अनंत गुणों वाली होकर आपका कल्यान करेगी शंखासुर द्वारा हरे हारे गए संपूर्ण वेद जल में स्थित है मैं सागर पुत्र शंखासुर का वद करके उन वेदो को अभी लाए देता हूँ आज से बीच मंत्र और वेदो सहित मैं प्रती वर्ष कार्तिक मास में जल में विश्राम किया करूँगा अब मैं मत्स्य का रूप धारन करके जल में जाता हूँ तुम सब देवता भी मुनिश्वरो सहित मेरे साथ जल में आओ इस कार्तिक मास में जो स्रेष्ट मनुश्य प्रातकाल स्नान करते हैं वे सब यग के अवभरत स्नान द्वारा भली भाती नहा लेते हैं हे देविंद्र कार्तिक मास में व्रत करने वालों को सब प्रकार से धन, पुत्र पुत्री आधी देते रहना और उनकी सभी आपत्यों से रक्षा करना हे धनपती कुबेर मेरी आग्या के अनुसार तुम उनके धन धाने के व्रिधी करना क्योंकि इस प्रकार का आच्रन करने वाला मनुश्य मेरा रूप धारन करके जीवन मुक्त हो जाता है जो मनुश्य जन्म से लेकर मृत्यू परियंत विथी पूर्वक इस उत्तम व्रत को करता है वह आप लोगों का भी पूजनिय है कार्टिक शुकल पक्ष की एकादशी तिथी को तुम लोगों ने मुझे जगाया है इसलिए यह तिथी मेरे लिए अत्यंत प्रती दाईनी और माननी निया है हे देवताओ यह दोनों व्रत नियम पूर्वक करने से मनुश्य मेरा सानिध्य प्राप्त कर लेता है इन व्रतों को करने से जो फल मिलता है वह अन्य किसी व्रत से नहीं मिलता अतह प्रतेक मनुश्य को सुखी और निरोगी रहने के लिए कार्तिक महात्मे और एकादशी की कथा सुनते हुए उप्युक्त नियमों का पालन करना चाहिए तो यहाँ पर होता है कार्तिक मास के महात्मे का तीसरा अध्याय समाप्त आगे के अध्याय सुनने के लिए और आगे की हमारी सभी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर कतना ना भूलें